एक बार स्क्रीन की तरफ देखिए, the body of the cockroach is elongated and segmented, बात कर लिए, ठीक है, divided into head, thorax and abdomen. अब इस फिगर को देखिए और आप लेबल करने का कोशिश कीजिए। हेड, फिर से एक बार रिवीजन कर लेते हैं। हेड, ये हेड पोर्शन है, थोरेक्स एंड एब्डोमेन, ठीक है। अब हम लोग बात किए the body is covered by the chitinous exoskeleton, ठीक है। ये क्या चीज से कवर होगा? काइटिनस एक्सोस्केलेटन से पूरा का पूरा बॉडी कवर्ड होगा। और हर एक सेगमेंट में जो ये काइटिनस प्लेट होगा, इस प्लेट्स को हम लोग क्या बोलते हैं? स्क्लेराइट्स। समझ में आया? ठीक। अब क्या है कि देयर आर टेन सेगमेंट, दस सेगमेंट होंगे। अब जो ये डॉर्सल साइड, यहाँ पे हम लोग बात किए कि स्क्लेराइट्स जो है, ये जो डॉर्सल साइड होंगे, इस डॉर्सल साइड को क्या कहेंगे? वेंट्रल साइड जो होगा, इस वेंट्रल साइड को क्या कहेंगे? ठीक है, डॉर्सल साइड जो है इसको हम लोग क्या बोल रहे हैं? Tergites, and the ventral side is known as sternum. अब इस टर्जाइट्स और स्टर्नम को जोड़ने वाला जो स्ट्रक्चर होगा, पहले हम लोग बात कर चुके हैं कि ये जो स्क्लेराइट्स है, इस स्क्लेराइट्स को बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये एकदम से आपको याद रखना है, यहाँ से एमसीक्यू आता है। ये जो आर्थ्रोडियल मेम्ब्रेन है, इस आर्थ्रोडियल मेम्ब्रेन से क्वेश्चन आता है। इस आर्थ्रोडियल मेम्ब्रेन का क्या काम है कि ये स्क्लेराइट्स एंड टर्जाइट्स दोनों को कनेक्ट करेगा। ये जो सेगमेंट देख रहे हैं, इस सेगमेंट को कनेक्ट करने वाला जो होगा वो कौन होगा? आपका आर्थ्रोडियल मेम्ब्रेन, ठीक है। अब क्या है कि एक्सोस्केलेटन जो होते हैं, ये एक्सोस्केलेटन पे वैक्स का कोटिंग होता है और ये वैक्स का कोटिंग इसे ड्राई होने से बचाता है, प्लस ये वाटर का जो लेवल है बॉडी में मेंटेन करने में मदद करता है। यहाँ तक तो कोई डाउट नहीं है। नेक्स्ट आइए, जैसे कोई फिल्म में कोई अच्छा दृश्य, सुंदर दृश्य कैसे दिमाग में बैठा रहता है, रहता है ना बैठा, हमेशा के लिए कभी नहीं भूलते। ठीक उसी तरह इसे भी एक अच्छा सुंदर दृश्य समझ के, एक सुंदर पिक्चर समझ के दिमाग में बैठा लीजिए। ठीक, ये जो पोर्शन देख रहे हैं ये क्या है? हेड है। हेड में हम लोग बताए कि हेड में क्या होगा, आपको कंपाउंड आई मिलेगा। ठीक है, in front of the compound eye, इस कंपाउंड आई के जस्ट सामने आपको क्या मिल रहा है, ये जो देख रहे हैं ये क्या है, ये एंटीना है। ठीक है, एंटीना बना हुआ होगा, एक बोलते हैं पोडोमियस।
ये एंटीना जो है, एंटीना क्या चीज से बना हुआ रहता है? पोडोमियस से बना हुआ रहता है। अब यहाँ पे एक और स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है, ठीक है, जस्ट नियर टू दी, हम लोग क्या पढ़े कि जो ये एंटीना है, एंटीना किससे बाहर निकलता है? एंटीना एक स्ट्रक्चर से बाहर आता है। इस स्ट्रक्चर को क्या, एक मेम्ब्रेनस सॉकेट, क्या बोले? एंटीना जो है ये मेम्ब्रेनस सॉकेट अराउंड या इन फ्रंट, इसके इन फ्रंट अराउंड आपको एक, ये हम लोग बोल रहे हैं क्या है, मेम्ब्रेनस सॉकेट। अब इस मेम्ब्रेनस सॉकेट के यहाँ, यहाँ पे ये ज्यादा मोटा हो गया, इस जगह पे देखिएगा, ये जो मेम्ब्रेनस सॉकेट है, ये जो एक व्हाइट स्पॉट दिख रहा है, दिख रहा है आई के जस्ट सामने यहाँ पे मेम्ब्रेनस सॉकेट के बगल में ये व्हाइट स्पॉट, जिसको हम लोग क्या बोल रहे हैं, ocellus, also known as white spot, इसको व्हाइट स्पॉट बोलते हैं, ठीक है। और ये व्हाइट स्पॉट कहिए, इसको आप सिंपल आई भी कह सकते हैं, ये सिंपल आई है, सिंपल आई, ठीक है। ये लाइट को सेंस करता है, क्या करता है? लाइट को परसीव करता है, लाइट सेंस करता है। तो हेड में कंपाउंड आई बात कर चुके हैं, compound eye, the unit of compound eye is, क्या है unit? The unit of compound eye, the structural and functional unit of the compound, ommatidia, ठीक है। ये कंपाउंड आई से साफ-साफ दिखता है cockroach को, cockroach को दिखता है? नहीं दिखता, इस कंपाउंड आई से नहीं दिखता, इसको मोजाइक विजन होता है, ठीक है। ये न्यूमरस ओमेटीडिया होते हैं, हेक्सागोनल स्ट्रक्चर होता है, और ये हेक्सागोनल स्ट्रक्चर बहुत सारा होता है, नंबर में हाई होता है। ये एक मोजाइक विजन देता है जिसके वजह से साफ नहीं दिखता। तो इसे फूड को सर्च करने में या किसी स्मेल या ओडोर को अनुभव फील करने के लिए इसके पास क्या होता है, एंटीना होता है, ठीक है। ये एंटीना के मदद से फूड को सर्च कर सकता है, एंटीना के मदद से ये, आ, स्मेल कर सकता है, ठीक, स्मेल को पहचान सकता है। तो एंटीना हेल्प करेगा फूड में, ठीक है। अब आ जाइए यहाँ पे एक आप लाइन खींच दीजिए, इस जगह पे एक लाइन खींच दीजिए, ये, ये पूरा। अब यहाँ पे है सबसे पहला स्ट्रक्चर, अगर हम लोग देखें तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं लैब्रम का। एक नंबर पे अगर हम लोग बात करें तो ये जो स्ट्रक्चर दिख रहा है, ये स्ट्रक्चर यहाँ पे देखिए, ये क्या है, ये दिख रहा है, इसको हम लोग क्या कहेंगे, इस लाइन से नीचे चलते जाइए, ठीक है। ये क्या है, साइड व्यू है। अगर cockroach को साइड से देखिएगा तो साइड से देखने के बाद हेड ऐसा कुछ दिखेगा। कैसा दिखेगा, ठीक, जैसा दिख रहा है स्क्रीन पे ऐसा ही दिखेगा। तो लैब्रम, लैब्रम को हम लोग क्या बोले, labrum is known as, labrum को क्या कहते हैं, upper lip, labrum is upper lip, ठीक है, लैब्रम। अब इस लाइन से नीचे आइए, यहां पे दिख रहा है आपको क्या है, ये, ये क्या दिख रहा है, लैब्रम, ये क्या होगा, लेबियम, और लेबियम क्या है, लोअर लिप, ये lower lip, upper lips, lower lips. अब इस अपर लिप्स और लोअर लिप्स के अलावा माउथ में जो और हेड में जो और अपेंडेजेस मिलेगा, इस अपेंडेजेस को हम लोग यहाँ पे देखिए मैंडिबल, ये क्वेश्चन आता है। मैंडिबल क्या होगा, एनसीईआरटी में आपका कम से कम ये लिखा हुआ है एटलीस्ट क्या होगा, मैंडिबल का क्या होगा, कितने मैंडिबल होंगे, ए पेयर, ए पेयर याद रखिएगा, ए पेयर ऑफ मैंडिबल, क्या होगा, ए पेयर ऑफ मैंडिबल। उसके बाद इधर मैंडिबल कौन सा है, इस फिगर को अगर इस फिगर में मैंडिबल कहाँ दिख रहा है, ये बड़ा सा, ये जो पूरा का पूरा जो ब्रॉड पोर्शन दिख रहा है, ये, ये पूरा का पूरा पोर्शन क्या है, मैंडिबल है। और ये पोर्शन मैक्सिला, ये भी मैक्सिला का अगर बात करें, मैक्सिला भी नंबर में एक पेयर होगा, ठीक है। तो मैक्सिला भी क्या होगा, एक पेयर होगा मैक्सिला, एक पेयर होगा mandible, upper lip, lower lip, ये सारा मिलके क्या बनाएगा, माउथ, ठीक है। अब ये जो माउथ का सारा स्ट्रक्चर है ये इंक्लोज करेगा एक स्ट्रक्चर को, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, इधर देखिए ये क्या है, हाइपोफेरिंक्स, और ये cockroach का जुबान है। मीन्स cockroach का क्या है, हाइपोफेरिंक्स, क्या होगा, हाइपोफेरिंक्स, टंग। अगर टंग ऑफ cockroach है, टंग ऑफ cockroach है, तो हम लोगों के टंग पे क्या होता है, जो हम लोग कहते हैं ये स्वीट है, सॉल्टी है, ठीक है, कैसे पता लगाते हैं, किस स्ट्रक्चर से, क्या बोलते हैं इसे, इस, इस, तो यहां भी इसके टंग पे भी टेस्ट बड होते हैं, taste buds, taste buds are present, ठीक है। और यहाँ पे अगर देखिएगा हाइपोफेरिंक्स में क्या होता है, जब हम लोग डाइजेस्टिव सिस्टम ऑफ cockroach पढ़ेंगे तो यहाँ पे एक जैसे क्या होता है, सैलिवरी ग्लैंड होता है, ठीक है। सैलिवरी ग्लैंड के अलावा सैलिवा को स्टोर करने के लिए सैलिवरी रिजर्वायर होगा, उस रिजर्वायर से एक डक्ट निकलेगा, ठीक है, और इसको हम लोग बोलते हैं इफरेंट, इफरेंट सैलिवरी डक्ट, ये एपीफेरेंजियल पार्ट में फेरिंग्स का जो ऊपर वाला पोर्शन होगा, एपी, एपी टर्म यूज होता है, तो एपीफेरेंजियल वाले पोर्शन पे ये आके ओपन होगा। तो ये क्या हो गया, जुबान हो गया, ठीक है। लैब्रम, लैब्रम को हम लोग क्या बोल रहे हैं, upper lips, labium, lower lips. ये बीच में, यहाँ पे बीच में जो ये ब्रॉड स्ट्रक्चर दिख रहा है, इस ब्रॉड स्ट्रक्चर को क्या बोलेंगे, मैंडिबल, और ये क्या है, मैक्सिला। इसी को इधर देखिए, इस फिगर में देखने के का बात कीजिए तो हम लोग मैंडिबल का कुछ पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। मैंडिबल में मैंडिबल क्या है कि मैंडिबल जो होगा इसका अपर पोर्शन, अगर ऊपर वाला रीजन देखें, यहाँ पे ये एक ये है, दांत के जैसा बना हुआ है, है ना, दांत के जैसा, ठीक। तो मैंडिबल में ऊपर जो होगा ये पोर्शन यूज होगा ग्रिंडिंग में, ठीक है, और नीचे वाला जो है ये इंसाइजिंग में। तो मैंडिबल का काम क्या होगा कि ये फूड को, ठीक है, अब जब हम लोग बात करते हैं तो cockroach कैसे खाता है, बाइटिंग एंड च्यूइंग टाइप होता है, ठीक है, बाइटिंग एंड च्यूइंग टाइप। तो ये बाइटिंग च्यूइंग टाइप में मदद कौन करेगा, ये जो ग्रिंडिंग रीजन में एंड इंसाइजिंग रीजन, और ये कहाँ मिलेगा आपको, मैंडिबल में। ए पेयर ऑफ मैंडिबल, एक पेयर होगा, एक पेयर का मतलब समझते हैं ना, एक पेयर क्या होगा, मैक्सिला होगा, ये लैब्रम है, ये लेबियम है और ये हाइपोफेरिंक्स है। और इस पूरे फिगर को, इससे ज्यादा आपको कुछ भी याद नहीं रखना, इधर उधर का कुछ भी नहीं पढ़ना है, ठीक, जितना इसमें है ये लेबल किया हुआ है, ठीक, upper lip, lower lip, mandible, maxilla, ठीक, हाइपोफेरिंक्स, इतना याद रखना है और इस डायग्राम को पूरे तरीके से दिमाग में बैठा के रखना है। तो यहाँ पे क्या हो गया कि आपका जो मॉर्फोलॉजी है अकॉर्डिंग टू the NCERT morphology में ऑफ cockroach में आपको इतना ही पढ़ना है, ठीक है। एक बार इसको रिकैप करते हैं फिर से, क्या-क्या हम लोग बात किए। अगर मॉर्फोलॉजी ऑफ cockroach का बात करें, फर्स्ट पॉइंट सबसे पहला जो दिमाग में आता है क्या होगा, बॉडी इलोंगेटेड होगा, सेगमेंटेड होगा, तीन पार्ट में डिवाइड होगा। ये तीन पार्ट कौन-कौन सा होगा, head, thorax and abdomen. Head जो होगा सिक्स सेगमेंट फ्यूज्ड होंगे, thorax, prothorax, mesothorax, metathorax. Abdomen. Head में, हेड में आपको क्या मिलेगा, कंपाउंड आई, एंटीना। एंटीना किससे ओरिजिनेट करेगा, मेम्ब्रेनस सॉकेट से एंटीना ओरिजिनेट करेगा, पोडोमियस से बना हुआ रहता है। कंपाउंड आई का जो स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट होगा इस कंपाउंड आई का, इसको हम लोग बोलते हैं ओमेटीरिया। एक और आई होगा जिसको हम लोग बोलते हैं ऑसेलस। ये जो मेम्ब्रेनस सॉकेट है इसके इन फ्रंट होगा ऑसेलस। ऑसिलस का काम, ऑसिलस को हम लोग व्हाइट स्पॉट भी बोलते हैं या सिंपल आई भी बोल सकते हैं। ये लाइट को परसीव करता है। नेक्स्ट, इसके बाद हम लोग बात किए कि हेड में अपेंडेजेस होंगे। हेड में अपेंडेजेस क्या, कौन कौन सा होगा? Labrum, labium, maxilla, a pair, एक पेयर मैक्सिला, एक पेयर मैंडेबल, ठीक है। मैंडेबल का काम क्या होगा? ग्रिंडिंग एंड इंसाइजिंग, ठीक। हाइपोफेरिंग्स, हाइपोफेरिंग्स क्या होगा? Tongue of the cockroach, tongue of the cockroach, ठीक, छह पंद्रह, ठीक। हाइपोफेरिंग्स क्या होगा? टंग होगा, cockroach का जुबान होगा, और इस जुबान पे टेस्ट करने के लिए टेस्ट बड्स भी प्रेजेंट होते हैं, और इसी पे आके खुलेगा आपका जो सैलिवरी रिजर्वायर से इफरेंट सैलिवरी डक्ट आके यहाँ पे ओपन होता है, ठीक है। हेड पोर्शन प्रोथो, प्रोथोरेक्स से नेक बाहर आएगा, ठीक है, और नेक क्या करेगा? हेड को जोड़ेगा, ठीक। और ये हेड जो होगा बॉडी से 90 डिग्री पे होगा, फ्लेक्सिबल होगा, हर एक डायरेक्शन में हेड मूव कर सकता है, 90 डिग्री पे होगा। इसके बाद हम लोग बात किए लेग। लेग जो होगा तीन पेयर्स होंगे, हर एक पेयर प्रो मेजो मेटाथोरेक्स से बाहर आएगा। विंग्स, दो विंग्स होंगे, fore wings also known as tegmina. Fore wings को क्या बोले हम लोग? टेगमिना बोले। हाइंड विंग होगा, हाइंड विंग को हम, हाइंड विंग थीन होगा, मेम्ब्रेनस होगा, फ्लाइट में यूज होगा, मीन्स जो काम का है वो कौन सा है? हाइंड विंग है, थीन होगा, मेम्ब्रेनस होगा, ट्रांसपेरेंट होगा। सामने वाला जो होगा फोर विंग जो होगा ये कैसा होगा? डार्क होगा कलर में, डार्क। इसके अलावा ये लेदरी अपीयरेंस होता है, ठीक, और ये ओपेक होगा और ये फ्लाइट में यूज नहीं होता, ठीक है। अब देखिए हम लोग क्या बात कर रहे थे कि ये एब्डोमेन जो है, एब्डोमेन में हम लोग पढ़े थे, एब्डोमेन में कितने सेगमेंट होंगे? दस सेगमेंट होंगे, टेन सेगमेंट, ठीक है। अब हम लोग बात किए सेवंथ, एट्थ, नाइन्थ। अभी हम लोग पीछे बात कर रहे थे seventh, eighth, ninth, sterna form करेगा ब्रूड या जेनाइटल पॉच बोलते हैं, और इसके एंटेरियर पोर्शन पे आपको क्या मिलेगा? Female gonophore, spermathecal pores and collateral glands. ये फीमेल का है, ये फीमेल के केस में, एक मिनट, हाँ, ये फीमेल के केस में। और अगर मेल का बात करें, मेल में भी बताए, मेल में क्या होगा? मेल में ये जो जेनाइटल पॉच होगा ये कहाँ पे प्रेजेंट होगा? अभी हम लोग बात किए कि मेल में जेनाइटल पॉच is present कहाँ पे? Hind end of the abdomen, abdomen के हाइंड एंड पे प्रेजेंट होगा और ये बाउंडेड होगा, मींस डॉर्सली अगर बात करें ninth and टेंथ टर्गा। अभी हम लोग पढ़े थे कि डॉर्सल सरफेस पे क्या होता है, टर्जाइट्स होते हैं। और अगर वेंट्रली बात करें तो ventrally by the ninth sternum, ठीक है। It contains, इसमें आपको क्या क्या मिलेगा, डॉर्सल साइड पे एनस मिलेगा और वेंट्रल साइड में आपको मिलेगा male genital pore and the gonapophysis. इतना आपको याद रखना है, ठीक है। इसके बाद हम लोग फिर क्या बताए, the male cockroach thread like anal style. Anal style is only present in male. Anal style जो दिख रहा है ये सिर्फ और सिर्फ किस पे प्रेजेंट होगा, मेल में प्रेजेंट होगा और ये फीमेल में मिसिंग होता है। इसके बाद हम लोग बात किए कि टेंथ सेगमेंट से एक फिलामेंटस स्ट्रक्चर बाहर आता है और इसको हम लोग क्या बोलते हैं, एनल सर्काई, ठीक है। तो मॉर्फोलॉजी कंप्लीट हो गया। अब आप लोग अनम्यूट कीजिए, अनम्यूट कीजिए सब लोग, अनम्यूट योरसेल्फ। अब बताइए मॉर्फोलॉजी में कोई डाउट रह गया या मॉर्फोलॉजी क्लियर हो गया?